Hello and welcome to loveneesh sirkiclass. आज की शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर सैंतालीस, जो कि कक्षा सातवीं के विद्यार्थियों के लिए है, यह ली गई है गणित विषय से। और आज इसमें हम पुनरावृत्ति करेंगे लंब रेखाओं की। तो चलिए बिना समय गवाए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। तो इनका जो परिचय है वो ये है कि दो रेखाएँ जो एक दूसरे को समकोण या 90 डिग्री पर प्रतिच्छेद करती हैं, लंब रेखाएँ कहलाती हैं। उदाहरण के लिए अक्षर एल, एल आप देखते हैं ना कि रेखाखंड एक समकोण बना, समकोण बनाते हैं और किसी पुस्तक का कोना भी ऐसा ही होता है, कागज भी ऐसा ही होता है। और आप अगर यहाँ पर आकृति देखें तो उसमें समझाया हुआ है कि जो रेखाखंड होते हैं, मतलब जो दो रेखाएँ हैं, जब वो एक दूसरे पर कितने डिग्री पर काट रही हैं, समकोण पर काट रही हैं। देख रहे हो, ये समकोण पर यानी 90 डिग्री पर ये काट रही हैं एक दूसरे को, तो इसको हम कहते हैं लंब रेखाएँ। और अंग्रेजी का जो ये एल अक्षर है ये भी इसी की आकृति बना रहा है और ये जो हमेशा आकृति होती है ये समकोण या 90 डिग्री का कोण कहलाता है। और आपने अपनी पुस्तक का कोना भी देखा होगा, वो भी इस तरीके का ही होता है। तो ये तो हुआ उदाहरण, लेकिन अब हम इन्हें अपनी ज्यामिति में, ज्योमेट्री में कैसे बनाते हैं, कई तरीकों से बनाते हैं। हम सेट स्क्वायर होता है ना, उससे भी बनाते हैं, और प्रकार और स्केल की सहायता से यानी रूलर की सहायता से भी इसको बनाते हैं। कैसे बनाते हैं, चलिए मेरे साथ सीखते हैं। देखिए, पहला है कि रूलर और सेट स्क्वायर की सहायता से किसी रेखा पर दिए गए बिंदु पर एक लंब खींचना। तो ये तो बहुत ही आसान होता है। करना क्या है, रूलर की सहायता से एक रेखा एल खींचिए और उस पर एक बिंदु P को अंकित कीजिए। अगर आप ध्यान से यहाँ देखेंगे तो पहले एक आपको एक रेखा खींचनी है और उस पर कोई बिंदु P बनाना है, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड स्टेप है, रूलर व समकोण सेट स्क्वायर को बिंदु P पर लाएँ इस तरीके से, जैसे कि यहाँ पर आकृति दिखा रखी है। आपकी ज्योमेट्री बॉक्स में ये आकृति वाला भी एक इंस्ट्रूमेंट होगा, इसको हम बोलते हैं सेट स्क्वायर, और ये समकोण वाला सेट स्क्वायर होता है। इसको इस तरीके से रखें जैसे चित्र में दिखाया गया है। फिर तीसरा स्टेप क्या होगा कि सेट स्क्वायर और रूलर की सहायता से पी क्यू रेखा खींच दीजिए, और ये ही पी क्यू रेखा क्या है, ये एल के लंबवत है, यानी कि ये क्या है, एक लंब रेखा है। देख रहे हैं आप, यहां से आप एक पेंसिल से रेखा खींच देंगे। तो इस तरह से ये कैसी बन जाएगी, ये अभी मैं आपको खींच के बताता हूँ। देखो ये रेखा ऐसी थी, जब आपने सेट स्क्वायर रखा और एक रेखा खींची तो ये इस तरह से बन गई। बन गई या नहीं बन गई आकृति? बिल्कुल ऐसे ही। तो ये तो बहुत आसान है, लेकिन अब हम जो सीखने वाले हैं वो है रूलर और प्रकार की सहायता से रेखा पर दिए गए बिंदु पर एक लंब रेखा खींचना। तो इसके भी स्टेप्स हैं, आप यहाँ तो मैं समझ ही लीजिए, जब मैं आपको इसको करके दिखाऊंगा ना, आप इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना, लास्ट में ज़रूर देखना, क्योंकि मैं उसमें लाइव करके आपको दिखाऊंगा, जिससे आपको अच्छे से समझ में आएगा और और किसी वीडियो में ऐसा कहीं नहीं दिखाया जाता। जैसे स्टेप क्या है, रूलर की सहायता से एक रेखा एल खींचिए और उस पर एक बिंदु पी अंकित कीजिए, जैसे कि आप इसको देखें। फिर दूसरा है कि प्रकार को बिंदु P पर रखें और P को केंद्र और कोई भी त्रिज्या लेकर दो चाप खींचनी है जो रेखा L को बिंदु A और B पर प्रतिच्छेद करते हैं, इस तरह से। यहाँ पर प्रकार की नोक होगी और दो आप चाप लगाएंगे जो कि A और B बिंदु आपको मिल जाएंगे। फिर समान त्रिज्या के साथ बिंदु A से रेखा के ऊपर और नीचे एक चाप को अंकित करें। यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको बता दूं, समान त्रिज्या के साथ नहीं बल्कि उसको थोड़ा सा ज़्यादा अपने प्रकार को और खोल लें। जैसे कि जब आप यहाँ पे प्रकार की नोक रखेंगे तो अपनी प्रकार को इतना, इतनी तो खुली हुई है, आप उसको थोड़ा सा इतना खोल लें और फिर ए बिंदु पर प्रकार की नोक रखेंगे और एक चाप लगा देंगे और इसी तरह से बी बिंदु पर प्रकार की नोक रखेंगे, एक दूसरी चाप लगाएंगे, तो आपको एक बिंदु मिल जाएगा जहां पर ये दोनों एक दूसरे को काट रहे हैं ना। और फिर आपने ये वाला स्टेप करना है, रूलर की सहायता से बिंदु पी और क्यू को मिला दीजिए, ये वाला स्टेप, तो आपकी ये रचना हो जाएगी और एक आपको लंब रेखा मिल जाएगी। अभी मैं बार बार कह रहा हूं, मैं आपको सिखाऊंगा अभी। एक और तरीके से भी हो सकता है, जैसे रूलर और प्रकार की सहायता से रेखा के बाहर किसी बिंदु से एक लंब रेखा खींचना। हम रेखा पर पहले हमने क्या किया, रेखा पर एक बिंदु लगाया और वहां से हमने लंब रेखा खींची। अब हम रेखा के कहीं पर भी बाहर एक बिंदु ले लेंगे और वहां से लंब रेखा खींचना सीखेंगे। कैसे सीखेंगे देखिए, रूलर की सहायता से एक रेखा एल खींचिए जो हमने इस तरह से खींची, और एक बिंदु P को रेखा के बाहर अंकित करना है। पहले हमने यहाँ पर किया था ना, यहाँ नहीं करना, कहीं पर भी बाहर कर लो आप। फिर दूसरा है, प्रकार को बिंदु P पर रखें और रेखा L पर अर्धवृत्त खींचिए जो रेखा L को बिंदु A और B पर प्रतिच्छेद करे। फिर अपनी नोक यहाँ पर आपने रख के और यहाँ तक प्रकार खोलनी है और एक अर्धवृत्त बनाना है इस तरह से। तो आपको क्या होगा, दो बिंदु मिल जाएंगे A और B। अब अगली बार में क्या करना है, प्रत्येक बिंदु A और B से बिंदु P से A और B से बिंदु P से विपरीत दिशा में चाप खींचिए और एक दूसरे को Q पर प्रतिच्छेद जो करें। आपने फिर क्या करना है, यहाँ पे प्रकार की नोक रखनी है और क्या करना है, जब यहाँ पे प्रकार की नोक रखोगे तो एक आपको ये वाली रेखा मिलेगी, यहाँ पे रखोगे तो ये वाली रेखा मिलेगी, ठीक है।
और अब आपको रूलर की सहायता से बिंदु P और Q को मिलाना है। तो जो PQ है वो बिंदु P रेखा से L की लंब रेखा है और इस तरह से जब आप खींचोगे ना तो ये वाला स्टेप आ जाएगा। देखो, पहला प्रश्न है कि सात सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचिए, उस पर एक बिंदु आर लीजिए। रेखाखंड पर एक लंब MN खींचिए जो बिंदु आर से गुजरे। तो बहुत आसान है, चलिए अब हम इसको करने का अभ्यास करते हैं। देखो, सबसे पहले हमें सात सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचने के लिए जो सबसे पहली लाइन है स्केल की, रूलर की, उस पर एक पॉइंट लगाओगे और यहाँ पर सात पर एक पॉइंट लगाओगे। फिर इन दोनों पॉइंट्स को आप जोड़ दोगे, ज्वाइन कर दोगे। इस तरह से इन्हें आप जोड़ दोगे तो ये आपका सात सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड बन जाएगा। अब इस पर एक बिंदु आर लेना है और रेखाखंड पर एम एन लंब खींचना है जो बिंदु आर से गुजरे। तो चलिए देख लेते हैं एक बार कैसे करना है। चलो यहाँ पे दे तो नहीं रखा, हम इसका नाम रख देते हैं ए बी, ठीक है। अब इस पर कोई भी बिंदु आर लेना है और अपनी मर्जी से आप कोई भी बिंदु आर ले लीजिए। जैसे मान लीजिए हम मैंने यहाँ पर चुन लिया, इसका नाम मैंने रख दिया आर। अब आपको क्या करना है, अपनी प्रकार की नोक को यहाँ पर रखना है और अपनी पेंसिल को आपने, देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा बना के दिखा दूँ आपको, जैसे ये प्रकार की नोक है, ठीक, और अपनी पेंसिल को आपने, मान लीजिए ये आपकी पेंसिल है, ठीक है, उसकी नोक को इस आर पॉइंट से थोड़ा सा ज़्यादा खोलना है। मान लीजिए इतना खोलना है, आधे से ज़्यादा खोलना होता है, इतना, यहाँ तक अपनी खोल लीजिए इसको प्रकार को, ठीक। अब आपको क्या करना है कि मैं इसको हटा रहा हूँ वापस से। जब इतना आपने खोल लिया तो आपने प्रकार की नोक तो यहाँ रखनी है और एक चाप ऊपर की तरफ भी लगानी है और एक नीचे की तरफ भी लगानी है इस तरीके से। फिर आप बिंदु बी पर अपनी प्रकार की नोक को रखोगे, उतना ही खुला रहने दोगे जितना खुला है, और एक चाप ऐसे लगानी है, ठीक है, और एक वो आएगी इस तरीके से, जैसे मैं आपको बताऊं कि वो आएगी यहाँ पर, देखो ऐसे आएगी, इस तरह से आएगी, और इसको आप ऐसे बना देना, तो आपको दो पॉइंट मिल जाएंगे। जब आपको दो पॉइंट मिल जाएंगे ना, ये थोड़ा सा देखो, अगर हम वैसे करते तो हो जाता, अभी मैं आपको करके बताता हूँ। रुको, देखो आपने ए पर नोक रखी और यहाँ पर एक चाप लगाई और फिर एक चाप यहाँ पे लगाई, बी पे नोक रखी, फिर एक चाप आपने यहाँ पर लगाई और एक चाप आपने यहाँ पर लगाई। तो अब आपको जो दो बिंदु मिल गए हैं, इनको आपने ऐसे इनको ज्वाइन करते हुए लेके जाना है, जो आपका ना आर से ही गुजरेगा, देखना ऐसे ही होगा, ठीक है। और यहाँ पर वो आपका ये लंब बन जाएगा, क्या बन जाएगा, लंब बन जाएगा। तो यही आपको बनाना है और इसका नाम आप एम और एन रख देना इस तरीके से, ठीक है। अभी हम दूसरे प्रश्न में भी इसको करके देखते हैं, फिर आपको और अच्छे से समझ में आएगा।
दूसरा प्रश्न है कि 10 सेंटीमीटर का एक रेखाखंड खींचिए, इसके बाहर एक बिंदु S लीजिए और फिर बिंदु S से रेखाखंड पर एक लंब XY खींचिए। अब इसमें थोड़ा सा अलग है, पहले हमने जो बिंदु लिया था वो हमने रेखाखंड पर लिया था, अब हमें रेखाखंड से कोई बाहर का बिंदु लेना है और फिर करना है। देखो सबसे पहले 10 सेंटीमीटर हमें बनाना है रेखाखंड, तो एक बिंदु यहाँ पर और एक बिंदु 10 पर, इस तरह से। फिर इन दोनों बिंदुओं को आपको मिलाना है, तो ये आपका 10 सेंटीमीटर लंबा एक रेखाखंड बन जाएगा। ठीक है, अब इसमें कोई बिंदु बाहर की तरफ लेना है, मान लो मैं एक बिंदु यहाँ पर ले लेता हूँ और इसका नाम रख दूंगा मैं S। ठीक है, इसका नाम कुछ भी दे दो आप, इसका नाम हम दे देते हैं, मान लीजिए, रुकिए, इसका नाम हम रख देते हैं ए बी, क्योंकि कुछ भी नहीं लिखा तो हम ए बी रख सकते हैं, कुछ भी नाम रख सकते हैं। अब जब आपने यहाँ पर जो बिंदु S लिया है, अब ध्यान रखना, अब आपने अपनी प्रकार की नोक जो है बिंदु S पर रखनी है और अपनी पेंसिल को आपने यहाँ तक खोलना है ताकि यहाँ पर एक चाप लग जाए। ठीक है, जब आपने अपनी पेंसिल और प्रकार की नोक कहाँ पे रखनी है, S पर, और पेंसिल की नोक यहाँ पर आनी चाहिए, तो इतनी चौड़ी खुल गई प्रकार, और यहाँ पर आपको एक, एक आर्क लगानी है। कैसे लगानी है, इस तरीके से, ठीक, और एक चाप लगानी है यहाँ पर, आर्क का मतलब चाप होता है, ऐसे लगानी, इतनी आपको प्रकार खोलनी पड़ेगी लाइन तक। ठीक है, और एक चाप तो आपने ऐसे लगा देनी है और एक चाप लगा देनी है ऐसे, प्रकार की नोक एस पर ही रखेंगे। अब ये हमें दो बिंदु मिल गए, मान लो इसका नाम आप ओपी रख दो। ठीक है, पहले आप प्रकार की नोक यहाँ पर रखेंगे और एक चाप ऐसे लगा देंगे, फिर प्रकार की नोक यहाँ पर रखेंगे और एक चाप ऐसे लगा देंगे, तो इससे आपको एक बिंदु और मिल जाएगा। और फिर आपको फुटे की सहायता से या स्केल की सहायता से इसे आपस में जोड़ देना ऐसे। ठीक, तो ये आपका क्या बन जाएगा, लंब बन जाएगा, और इसका नाम आप एक्स वाई रख सकते हो। जैसे यहाँ पर आपने लिख दिया एक्स और यहाँ पर लिख दिया वाई। ठीक है, इस तरीके से आप इसको बनाओगे। समझ में आ गया। अब तीसरा प्रश्न देखते हैं। तो तीसरा प्रश्न है कि रीना बाजार से अपने घर पहुंचने के लिए पहले सीधे पूर्व की ओर और फिर उत्तर की ओर गई। वह किस कोण से उत्तर की ओर मुड़ी और किस प्रकार की रेखाएं बनेंगी। बहुत आसान है, एक बार पहले देख लेते हैं कि दिशाएं कौन-कौन सी होती हैं, कौन-कौन सी और कहां-कहां पर होती हैं। जैसे देखो, अगर आपको याद हो तो ये होता है, ये है पूर्व दिशा, ये पश्चिम, आपने सामाजिक अध्ययन में पढ़ा होगा, ये उत्तर और ये दक्षिण। तो अब अगर हम ध्यान से देखें रीना पहले पूर्व की ओर गई और फिर वो उत्तर की ओर गई। तो आप देख रहे हो कि कैसी जो रेखाएँ बन रही हैं ये, ठीक है, और कौन सा कोण बन रहा है। तो worksheet के शुरू में भी हमने इस चीज़ को किया था, ये बन रहा है कौन सा, तो आप लिखोगे कोण तो हो गया, उत्तर में ये लिखना है समकोण या 90 डिग्री, और रेखाएँ होंगी कौन सी रेखाएँ, ये भी हमने worksheet के शुरू में पढ़ा, लंब रेखाएँ बनेंगी। कैसी रेखाएँ बनेंगी? लंब रेखाएँ। तो आपने सिर्फ उत्तर में यही लिखना है, ठीक है। अब देखते हैं प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार है, चादर या कागज के रेखा खंडों से किस प्रकार की रेखाएँ और कोण बनते हैं। तो देखो, हमें ये पता है कि चादर की आकृति क्या होती है, कुछ ऐसी होती है, और कागज कैसा होता है, वो ऐसा होता है, होता है ना। अब अगर आप देखें कि किस प्रकार के कोण बन रहे हैं इसमें, अगर इस देखो जरा, इसके रेखाखंडों से किस प्रकार के कोण बन रहे हैं, ये वाला कोण ऐसे बन गया, फिर दोबारा से वही आकृति आ रही है एल शेप वाली। तो जब भी अंग्रेजी का जो अंग्रेजी का एल अक्षर बनेगा तो कितने डिग्री का कोण बनता है, याद आया? अभी अभी हमने तीसरे प्रश्न में भी ऐसे ही किया था। तो आपने यहाँ पर भी यही लिखना है कि कोण तो बनेगा कौन सा, समकोण, ठीक है। ये कौन से कोण होते हैं, 90 डिग्री के कोण या समकोण होते हैं। और रेखाएँ कौन सी बनती हैं, फिर वही रेखाएँ, ये देखो ये कौन सी रेखा बन रही है, ये लंब रेखा बन रही है, लंब रेखाएँ। आपने यही उत्तर इसमें भी लिखना है, ठीक है। तो ये तो थी आज की worksheet. अगर मेरे इस तरह समझाने से अब आपको समझ में आने लगा है तो इस चैनल और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। लेकिन याद रखिएगा, घर से बाहर निकलते समय, खासतौर से स्कूल जाते समय मास्क अवश्य लगाएँ, और जब भी आपकी बारी है कोरोना का टीकाकरण अवश्य कराएँ, क्योंकि कोरोना को हराना है और जिंदगी को एक बार फिर से सुहाना बनाना है। इसी उम्मीद के साथ थैंक यू वेरी मच.